गुट मॉर्निंग चिल्डरन कल की क्लासेज में हमने पढ़ा वाविल्स, कॉंसोनेट्स और उनके बारे में जाना सबसे पहले हमने लेटर पढ़े थे इंग्लिश में 26 लेटर्स होते हैं और उन लेटर्स के एक समू को अलफावेट बोलते हैं यह सब चिज़े हम लास्ट फ्लासेज में पढ़ चुकी हैं और उनहीं से हम इस निशकर्ष पर पहुचे थे कि हमारे पास जो वोविल होते हैं वो होते हैं हमारे वॉकल कॉट से निकला हुआ साउंड जो वोकल साउंड होता है जिसमें किसी भी प्रकार का कोई अबस्टेकल नियाता अपने आप ही जो निकल जाते हैं जिसमें हमारे लिप, हमारी टंग, हमारी बॉड़ी, हमारे टीध का कोई यूज नहीं होता वही होते हैं हमारे original sound या फिर pure sound तो यह सारी चीज़े हम पढ़ चुकी हैं इसमें हमने एक चीज और सीखी थे कि हमारे ये total 20 sounds होते हैं और consonant के 24 sounds तो जो मिलाकर 44 sounds होते हैं लेकिन हमाई पस जो letter हैं वो 26 ही हैं तो इन सभी letters को मिलाकर हम जो ये 44 sounds बनाते हैं उनके बारे में हम धिरिदे पढ़ेंगे और इनका use क्यों हैं हम इनको पढ़ेंगे क्यों उसके लिए सिर्फ ये जारना जरूरी है कि हमारे पास articles होते हैं और यही हमारा chapter भी है article जो articles होते हैं उनका मतलब होता है a, n या फिर दा इसको दा भी बोलते हैं और कई बार इसको दी भी बोलते हैं इसका भी अलग से रूल है तो आज हम जो focus करने वाले हैं जहांपर वो है हमारा a और अगर थोड़ा सा टाइम रहा तो हम n पर भी discuss करेंगे तो सबसे पहले हम यह देख लेते हैं कि जो a या फिर n होता है वो होते हैं हमारे indefinite articles अब आप सोचेंगे indefinite articles क्या होते हैं indefinite articles का मतलब होता है जिसमें कोई निश्चित चीज नहीं है अनिश्चित जैसा कि देखे मैंने लिखा भी है हिंदी में अनिश्चित सूचक यह article इसलिए अनिश्चित होते हैं क्योंकि हमें इसे particular कुछ पता नहीं चलता और यह singular के लिए यूज़ किये जाते हैं एक बच होते हैं definite मतलब निश्चित और निश्चित सूचक आर्टिकल और यह plural और singular तोनों के लिए यूज़ होता है मतलब की बहवचन और एक बचन दोनों के लिए यूज़ होता है दोनों के लिए प्रयोंकिया जाता है इसको अब हम यूज आफ ए हम जान लेते हैं कि एका है box है book है तो इनके आगे अगर हम A लगाती है तो हम किस रूल के के तहत किस नियम के तहत लगाते हैं तो हमने अभी पिछली वाली जो sheet थी है हमारी पिछली वाली जो class थी उसमें हमने यही पढ़ा था consonants, जो consonants होते हैं जिनमें vowel का sound नहीं होता है तो उनके लिए हम A का use करते हैं तो इस प्रकार से B, C, D, F, G जैसे T, P, बहुत सारे words हैं तो इस पर दुबारा से discuss नहीं करते हैं क्योंकि हम इसको discuss कर चुके हैं दूसरा एक और भी कारण है A को use करने का vowel sound like vowel sound like मतलब like consonants जैसे अगर मालेज़े E है आपका ये क्या है vowel है लेकिन जब हम इसको European पढ़ते हैं तो यहाँ पर जो pronunciation निकलता है आपका वो चारण निकलता है वो या और यू तो इसमें आपका pure sound नहीं है इसलिए यहाँ पर हम A का ही use करेंगे इसी तरह यूनिक यही सेम डेफिनिशन है इसकी भी और उसके बाद वन वन में देखिए अब आप वा जो की एक वोबल sound नहीं है वा जो है consonant है इसी प्रकार यूनिवर्सटी वही एक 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 जैमपल है और ऐसे धेरो एक जैमपल से यूटेंसल, यूनिफॉर्म, यूनियन, यूनिटी तो इन सब में confused मत होईएगा इन सब में आप सभी को क्या यूज करना है सिर्फ और सिर्फ A और इसके अलावा कुछ नहीं और अब हम आगे बढ़ते हैं एन के यूज की तरफ हमें एन का यूज कहा करना है तो अब आप यह देखिए अब हम कहां पर हैं यूज ओप आर्टिकल एन पर ए हम पढ़ चुके हैं और अब जब एन के बारी है तो सबसे पहले हमारे जो A, E, I, O, U ये वोवेस हैं ये एक बहुत ही सिंपल सा रूल है जो हमें क्लास वन में ही सिखा दिया जाता है वन, टू बेसिक में मतलब सिखा दिया जाता है तो A, E, I, O, U से शुरू होने वाले जैसे एन एन एनिमी एन ओक्स एन इंक पोट एन एस एन अंब्रेला एन ओरंज ये आपके बेसिक से होगे इसमें आपका वाविल भी है और वाविल साउंड भी है तो आप सिंपल से आराम से कुछ भी अगर थोड़ा सा भी आप यूज करेंगे मैंड को तो आप यहाँ एन लगा देंगे लेकिन बात यहीं पर खतम नहीं होती है कुछ चीज़े ऐसी है जैसे साइलेंट म्यूट साइलेंट या म्यूट ह जहाँ पर हो मतलब कि इनका जो साउंड है ह का साउंड है वो साइलेंट होता है जैसे जब हम आर बोलते हैं तो hover नहीं बोलते हैं, इसको r बोलते हैं, an r, an honest person, honest, r से शुरू हुआ, इसी तरह कुछ और example है, higher, iris, heirloom, honesty, early, तो ये कुछ ऐसे शब्द हैं, जिनके लिए आपको ध्यान रखना है, कि h से शुरू हुआ है, h consonant होता है, लेकिन इनका जो sound है, वो आपका एक वोविल है, और वोविल के कारण आपके इन सभी के आगे हमें an का use ही करना है, आप इसमें गलती से भी a का use ना करें, नहीं तो आपका question कलत हो जाएगा, इसमें देखें एक exception जो है, वो यह है, कि पहले जब हम पहले के time में use करते तो इसमें भी हम यह सोच के चलते थे, जैसे humble है तो इसको humble बोलते थे, लेकिन बाद में इसमें कुछ शुद्ध रोप किया गया, और इनको हम h के साथ ही बोलते, humble, humility, hotel, hostel, hospital, अब इनके हम h को silent करके नहीं बोलते और जब हम इने बोलते हैं तो हमें सबसे पहले h का sound निकलते है हमारे उसमें, humility जैसे इसमें देखें, hotel, hotel नहीं hotel हो गया, उसे तरह होस्टल, तो इनस अभी में हमें n का प्रयोग नहीं करना है, हमें किसका प्रयोग करना है, a का प्रयोग करना है, तो अभी देखें, h में ही एक रूल यह है, और h में ही एक दूसरा रूल यह है, तो इसको ध्यान रखेगा, तीसरा जो थार्ड चीज़ है, आपको बहुत ध्यान लेन वाली है, abbreviations, abbreviation किसी भी चीज का short form, जैसे MA, MP, MLA, जब हम इनको लिखते हैं, तो हम क्या लिखते हैं, MA, हमारा जो sound है, वो क्या है, वोबे sound है, और इस वोबे sound के लिए हम N का यूज़ करती है, same, यहाँ पर हम इसी रोल को यहाँ पर भी follow करेंगे, यहाँ पर भी use करेंगे, MP, MLA, और FIR, F, F से शुरू हो गई भी FIR, तो यहाँ पर भी N का use करेंगे, SDO, HMT, और RTO, लेकिन exceptional case यहाँ पर भी है, जो यहाँ पर exceptions हैं, वो यह हैं कि जब हम इसनका long row लिखेंगे, जैसे a member of parliament, जब हम इसको पूरे को लिखेंगे, तो हम यहाँ पर A ही लगाएंगे, N नहीं लगाएंगे, लेकिन short form में हम इसको N के साथ ही represent करेंगे, उसके बाद फिर next आग के देख लिए एक example और है, a master of arts, जिसको हम short form में abbreviation इसका क्या होता है, MA, तो जब हम MA लिखेंगे, तो हम लिखेंगे NMA, लेकिन जब हम इसका full form लिखेंगे, तो हम लिखेंगे A master of arts, तो आज के लिए बस इतना ही अगले जो हमारी अगली वीडियो होगी, अगली class होगी, उसके अंदर हम articles को ही आगे भी continue करेंगे, तब तक के लिए, bye, take care.